है यह लो अलो यू वेलकम बेक टू मैं क्लास मेरा नाम है जोती और आप देख रहे हैं जेजी केमिस्ट्री तो स्टुडेंट्स आज हम सॉल्व करने वाले हैं कुछ प्रॉब्लम्स सॉलिबिलिटी प्रोड़क्त और कॉमान आयन इफेक्ट की यह टॉपिक बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है 11-12 के स्टुडेंट्स के लिए बेसी के स्टुडेंट्स के लिए मसी और अगर आप कोई भी कॉम्पेटिशन की त्यारी कर रहे हैं यह टॉपिक बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है इससे क्वेशन डेफिनेट्ली आते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए और और इंप्रेस्टिंग टॉपिक पर प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जो साथ में बैल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आपको मेरे वीडियो का लिटेस्ट नोटिफिकेशन विलता रहे अगर आपको कि यहां पर मैंने DIeson ऐसे 坐या को टाइए सब रहर से सुपरिंगर कि जमाट हुडब एस वाहल निए तो बहुत ही डिस्वाट जो कि इसका बहुत ही कम इंड प्रेंच होता है इसलिए म construction करते हैं कि कितना वो हुआ है तो अगर आप प्रिडिक करेंगे कि वाट इस वाटर में यहीं होगी मोल्स पर लीटर कि कितने है अगर इसके बार इसका आइनिक पॉब्लिक प्रोड़क्त हम इस पर इस पर इसके यहीं कि यह स्टैप रिवर्जिबल डिखा हुआ है जो कि यह मोस्ट अब टाइम रहता है इसका बहुत ही माइनिट अमाउंट इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं आपनी कैल्कुलेशन को इसी करने के लिए जो बहुत ही माइनिट में हुआ है और हम आइन्स को भी एसस लिख सकते हैं इसको हमें इसका फॉर्मिले लिखना हो तो लिख सकते हैं हैं solubility product ksb equal to concentration of the ions यहां पर हमारे एजी प्लस और सीएल माइनस से स्क्वार ब्रैकेट हमारा concentration को रिप्रेजेंट करता हैं क्यूंकि यहां बन बन मोल दोनों के हैं तो हमने यहां पर बन बन स्क्राइब करते हैं तो यहां पर सिल्वर आयों से यहां बटु एजी प्लस फॉर्म होगा सिया रोपोर तो माइनस तो अगर हम इसको सॉलिवलिटी प्रोड़क्त को फॉर्मुला लिखेंगे तो इसका के एस्पी क्यूंकि तू अमांट इसका आया है हमारा फॉर्मोल्स आयों इसके और जो भी स्क्राइब में लिख देते हैं रहें तो यहां पर तो क्यूंकि हैं तो स्क्वार हो गया तो अगर 2AG+, को अगर हम 2S से तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं 2S2.S dot means product आप मल्टिप्लाइ कर रहे हैं 4SQ तो अगर आपको KSP दिया हुआ है तो आप solubility find out कर सकते हैं और solubility दिया हुआ है तो आप KSP find out कर सकते हैं यहां एक और common factor देखा जाता है चाहां आपको बोला जाता है common ion effect क्या मतलब है इसका basically हम एक question लेके समझेंगे AGCl जो हमने बात करें अगी AG plus CL minus अगर आप यहां पर किसी भी आइन का चाहें वो silver plus हो यह CL minus हो अगर उसकी concentration को बढ़ा रहे हैं एक एक्स्टा salt को एड करके सब्सक्राइब कर रहे हैं यहां पर के सीएल माइनस होता है तो बेसिकली आपको यहां पर टोटल सीएल माइनस की concentration बढ़ जाएगी और यह equation हमारी अन्बैलेंस हो जाएगी तो यह अक्कॉर्डिंग टू लेश आत्रियर प्रिंश्रिपल यह equilibrium लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा रेक्टन की तरफ मीज यहां पर precipitation होने लगेगा precipitation जादा होगा इसका मतलब solubility कम होगी तो बेसिकली अगर हम common effect कोई भी आयन की amount increase होती है तो उसकी वज़े से solubility decrease हो जाती है और क्यों decrease हो जाती है क्योंकि एक लिए वह हमारे left side में shift हो जाता है जहां precipitation होने लगता है और precipitation होता है इसका मतलब solubility decrease होती है तो बेसिकली आपको याद रखना है common effect जो है चाहें आपके इस case में चाहें silver का amount increase हो रहा हो या CL minus का increase हो रहा हो दोनों ही case में आपका solubility decrease हो जाएगी और हम solve करेंगे कुछ problems जो भी हमने concept सीखें उसको यूज करने लिए तो सबसे पहला problem है यह आप दे सकते हैं यहां पर आपका solubility product दिया हुआ है एगी चीएल का 1 into 10 to the power minus 10 उन्होंने पूछा है calculate the concentration of silver plus and CL minus in a saturated solution of AGCl तो मैं यहां पर concentration पूछी के silver of chlorine की saturated solution में और molar solubility of AGCl पूछा है तो हम देखते हैं अब इसका solution पहले हम equation लिखेंगे जैसे हमने अभी formula में देखा था और solubility की terms में उसके बाद solubility product का formula जो हम already discussed कर चुके हैं क्योंकि यह KSP दिया हुआ है आपको solubility find out करनी है और concentration find out करनी है जो कि equal है तो आपका solubility निकल के आता है और आप इसी को concentration बोलते हैं तो आपका silver का concentration पूचा है वो भी 1 into 10 to the power minus 5 moles है CL minus क्योंकि दोनों सेम ही है उसकी भी concentration सेम ही रहेगी और क्यूंकि यह concentration हमारी equal to molar solubility है AGCL की जितने ions form होंगे वो equal to होंगे कि जो भी हमारा जितना भी solubile हुआ है AGCL तो हम क्या सकते हैं कि the solubility of AGCL is the same है ना 1 into 10 to the power minus 5 तो इस तरी के से आप यह problem को solve कर सकते हैं next problem जहां पर आपको solubility product दिया हुआ है silver chromate का आपसे पूछा गया है molar solubility find out करनी है और आपको molar solubility solubility find out करनी है gram per liter में जहां आपको molecular wave दिया हुआ है तो सबसे पहले हम इसकी equation लिखेंगे और formula लिखेंगे solubility product का हम जानते हैं क्योंकि यहां पर हम equation अल्री गेच चुके अपने formula में ag plus जो है two moles use हो रहे हैं तो हम यह 2s लिखेंगे chromate का one mole s लिखेंगे solubility product का formula square में square करके और उसके बाद हमने formula लिखेंगे 4sq अभी इसी formula में हमारा ksp का value दिया हुआ है molar solubility कूछी है तो molar solubility find out करनी है जाना प्र लीटर में अब क्योंकि उन्होंने gram per liter में भी उसका और पूछा गया है क्या solubility और molecular weight दिया हुआ है तो हम यहां पर जो हमारा most per liter आया है उसको हम उसके molecular weight से multiply कर देंगे तो हमारे पांस answer आएगा वो gram per liter में होगा तो इस तरीके से मोस per liter को gram per liter में कर बड़ कर सकते हैं उसके molecular weight से multiply कर तो इस तरीके से आप यह वाली problem मैं आपको एक प्रैक्टिस के लिए प्रॉब्लम दूँगी ताकि आप अपना खुद का टेस्ट ले सकें तो इसमें प्रॉब्लम है find the solubility product formula of AL2SO4 whole thrice तो आपको क्या करना है आपको AL2SO4 whole thrice का पहले equation लिखिये उसका आप solubility product का formula लिख सकते हैं वही formula यहां पर पूछा गया है आप solubility S करके भी represent कर सकते हैं next problem है solubility of agcl दे रखा है in 0.1 molar kcl solution ksp पूछा गया है solubility कूछी हुई है solubility what is the solubility of agcl in 0.1 mol of kcl तो अगर आप देखेंगे common and effect की problem है यह हमारा agcl का solubility पूछा गया है 0.1 molar kcl add कर रहे हैं इसका मतलब हमारा cl minus concentration increase हो रही है तो अगर हमें agcl equation को लिखते हैं और उसकी solubility को s से represent करते हैं तो यहां पर हमारा क्योंकि total cl minus volume ज्यादा हो रहा है solubility ज्यादा होगी amount ज्यादा होगा तो हम उसको represent कर सकते हैं 0.1 plus s क्योंकि यहां पर cl minus extra आ रहा है तो solubility बढ़र रखता formula हम को agcl case में बता ही है ag plus cl minus दोनों का product और ksp की value दे रखी है ag plus को हम ऐसे represent करेंगे cl की molar solubility लिख चुके हैं 0.1 के comparison में इस जो है आप solubility बहुत ज्यादा स्मॉल है तो हम उसको neglect करेंगे और हम अपनी problem को solve करके solubility को find out करेंगे जो की 1.0 into 10 to the power minus 9 अगर आप देखेंगे हमने जो पहले first problem solve करी थी जहां आपने kcl add नहीं किया था solubility 1.0 into 10 to the power minus 5 आप देख सकते हैं common ion effect से हमारी solubility decrease हुई है जो कि हमने common ion effect में देखा था common ion effect solubility को decrease कर सकता है कर देता है और यहीं यहां पर उसका प्रूब है हमारा जो agcl की solubility थी वो decrease होकर 10 to the power minus 9 mol पर लीटर हो गोई है आप यहां यहां इन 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 कीजिएगा और यह मैंने यहां भी mention किया हुआ है जो statement अभी मैंने दूला की solubility decrease है calcium phosphate solubility product दिया हुआ है और what is the solubility in 0.1 molar S3PO4 यहां पर आपका यह भी problem common ion effect का है कि यहां भी हमारा phosphate है और यहां भी हम S3PO4 phosphate कर रहे हैं तो 10 ml of 0.2 molar AgNO3 is added to 10 ml of 0.1 molar NaCl तो यहां पर आपको moles और आपको उसकी volume दिया रखा है इसी तरीके से calculate the concentration of Cl- remaining in the solution at equilibrium तो यहां से concentration पूछा गया है solubility पूछी गई है AgCl की solubility product दिया हुआ है तो हम सबसे पहले तो equation लिखी है आपर AgNO3 is added to 10 ml of 0.1 molar NaCl तो NaCl की solution में हम AgNO3 add कर रहे हैं दोनों ही water में हैं इसलिए एक्वस से रप्रेजेंट किया है जब दोनों मिलते हैं तो AgCl precipitate out होता है इसलिए solid form है plus NaNo3 में ही रहता है तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं एक्वस में solution में water solution में जब NaCl होता है तो आनिक फॉम में होता है completely dissociate हो चुका होता है Na plus Cl minus अगर हम उसमें silver nitrate को add कर रहे हैं जो कि water में solubile है water में dissolve है तो क्या होता है AgCl precipitate होने लगता है यह reaction है हमारी यह problem हम बहुत ही simple और easy तरीके से solve कर सकते हैं आप देख सकते हैं मैंने लिखा हुआ easy method तो क्या करेंगे इसके लिए formula लिखेंगे जहां पर concentration of excess of iron जो भी आपका excess में दिया हुआ है उसकी concentration निकालेंगे with the help of this formula M1 V1 minus M2 V2 divided by V1 plus V2 जहां M1 और M2 इसके molarity है V1 and V2 volume है तो क्योंकि यहां पर हमारा silver iron axis में है तो जो axis में होता है उसको हम पहले रखते है 0.2 हमारा molarity दे रखता है 10 mm में और उसके बाद हमारा 0.1 into 10 total volume 10 plus 10 तो इस सरीके से आपका जो concentration सिल्वर का आता है और क्योंकि हमारा KSP का formula silver chloride के लिए हमें पता है CL minus की concentration हमसे पूछी गई है KSP दिया हुआ है AG plasm calculate कर चुके हैं आपको CL minus का concentration निगाल सकते हैं तो हमारे पास CL minus का concentration आ गया क्योंकि solubility हमारी इस सेल्वर की सील माइनस concentration कर रिपेंड करती हैं क्योंकि हम यहां पर एने सील को एड कर रहे हैं तो जितना भी अमाउंट हमारा सील माइनस का concentration आएगा उतनी भी solubility होगी क्योंकि यह भी एक कॉमन आयन एफेक्ट के ऊपर ही है और आप देख सकते हैं यहां पर सील माइनस की कॉंसेंट्रेशन आती है solubility आती है 2.0 इंटू 10 डिपावर माइनस 9 तो यह एक कॉमन आयन एफेक्ट की प्रॉब्लम है और जहां पर आपको यह फॉर्मिला एपलाई करके आप अपने इस प्रॉब्लम को इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं तो आपको यह लेक्चर बहुत समझ में आया होगा और इस तरह से आप कोई भी प्रॉब्लम आती है आपकी वीडियो में तिल देन बाई बाई